जय हिंद, welcome to success एक जिद। अगर आपका सपना है आर्मी में भर्ती होने का, तो आपके लिए आर्मी में ग्रुप सी की वैकेंसी, जिसको हम सिविलियन कहते हैं, बम्पर वैकेंसी जारी हो चुके हैं। और ये जो वैकेंसी आपकी आई है, इकतालीस फील्ड एम्यूनिशन डिपोट में आपकी वैकेंसी जारी हुई है। देखिएगा इस भर्ती के जो फॉर्म है आपको ऑफलाइन तरीके से अप्लाई करने हैं और फॉर्म आपको किस प्रकार से अप्लाई करने हैं, आपकी जो पूरी प्रोसेस है फॉर्म को अप्लाई करने की, हमने उसके ऊपर एक अलग सी वीडियो बनाई हुई है। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से आप वीडियो चेक कर सकते हैं। यहाँ पर जो हम डिस्कशन करने वाले हैं वो आपकी भर्ती के SELECTION PROCESS के बारे में। इस भर्ती में जो सबसे पहले प्रोसेस होगी वो आपकी क्या होगी, आपका PHYSICAL होगा या फिर आपका WRITTEN EXAM होगा। इसके अलावा जो PHYSICAL आपकी होने वाली है उसमें क्या कुछ प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ेगा, आपकी PHYSICAL के कुछ पार्ट हैं, आपका PMT और PST, तो ये क्या कुछ है, इनमें क्या कुछ आपका होने वाला है। इसके अलावा जो आपका एग्जाम होने वाला है उसका क्या कुछ पैटर्न है, इन सब के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिएगा जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा हमने आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो ओपन किया हुआ है। बहुत सारे लोग आपको ऐसे बताएंगे कि आपकी जो PHYSICAL होने वाली है सभी पोस्ट के लिए एक समान होने वाली है, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर कुछ आपकी ऐसी भी पोस्ट हैं जिनमें कोई भी PHYSICAL आपकी कंडक्ट नहीं होगी। वो कौन-कौन सी पोस्ट हैं जिनमें आपकी PHYSICAL कंडक्ट होगी और कौन सी ऐसी पोस्ट है जिनमें नहीं होगी, वो हम आपको बताने वाले हैं। तो प्लीज़ थोड़ा पेशेंस बनाए रखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि कौन कौन सी वैकेंसी आपकी जारी हुई है। तो देखिएगा यहाँ पर आपकी जो पोस्ट हैं, सबसे पहले है TRADESMAN की आपकी पोस्ट, उसके बाद है JOA जिसको हम LDC भी बोलते हैं, उसके बाद है MA material assistant की पोस्ट है, उसके बाद है आपकी MTS की पोस्ट और उसके बाद आपकी FIREMAN की पोस्ट। तो इन टोटल जो पांच पोस्ट हैं इनके ऊपर आपकी जो वैकेंसी हैं वो जारी हुई हैं। अब बात करते हैं आपकी जो PHYSICAL पहले हो गया फिर आपका WRITTEN EXAM पहले होगा। तो देखेगा यहाँ पर जो सबसे पहले आपकी प्रोसेस होने वाली है वो आपकी PHYSICAL होगी। अब किस पोस्ट की क्या PHYSICAL होगी चलिए वो देखते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा जो सबसे पहली प्रोसेस आपकी होगी वो है आपकी PST, जिसको हम बोलते हैं PHYSICAL स्टैंडर्ड टेस्ट। इसमें जो सबसे पहली प्रोसेस होगी आपकी हाइट की और चेस्ट की मेजरमेंट होगी। जो सबसे पहले वाली पोस्ट है वो आपकी FIREMAN की पोस्ट, जिसके लिए केवल और केवल आपके जो मेल कैंडिडेट हैं वही अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर इसकी जो हाइट होनी चाहिए आपकी एक सौ पचास सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। इसके अलावा जो चेस्ट आपकी वो आपकी कितनी होनी चाहिए, इक्यासी पॉइंट पाँच सेंटीमीटर आपके चेस्ट होने चाहिए। और जो एक्सपेंशन है आपका वो आपका पचासी सेंटीमीटर तक आपका फुलाव के बाद होना चाहिए। वेट यहाँ पर आपका जो मिनिमम है वो कम से कम आपका पचास किलोग्राम रखा गया है। यहाँ पर एक बात नोट करनी है कि जो आपके एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उनको यहाँ पर 2.5 सेंटीमीटर की हाइट में छूट मिलने वाली है। किस पोस्ट में, FIREMAN की पोस्ट में। उसके बाद बात करते हैं आपकी जो अगली प्रोसेस है। तो यहाँ पे देखिएगा जो सबसे पहली प्रोसेस आपकी PHYSICAL होगा या फिर आपका WRITTEN EXAM होगा, उसका जो सबूत है वो भी नोटिफिकेशन में दिया गया है। यहाँ पे देखिएगा लिखा हुआ कि जो भी कैंडिडेट आपके जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट आपका या फिर आपका जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है वो क्वालिफाई नहीं करेंगे, उनको यहाँ पर रिटन एग्जाम में जो है अपीयर नहीं होने दिया जाएगा। तो यह बात यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जो पहली प्रोसेस होगी आपकी वो फिजिकल की होगी और उसके बाद ही जो आपका रिटन एग्जाम है वो कंडक्ट किया जाएगा। अब देखिएगा, मैंने जैसा कि आपको पहले कहा था कि सभी आपके जो पोस्ट हैं उन सभी में आपका PMT PST कंडक्ट नहीं होता है। जो FIREMAN की पोस्ट है उसमें आपको जो फिजिकल होने वाले है उसके क्या कुछ स्टैंडर्ड रखे गए हैं वो मैंने आपको अभी बताए हैं। अब बात करते हैं कि जो अगले पोस्ट है वो आपकी MA यानी कि मटेरियल असिस्टेंट की पोस्ट। अब इसमें कोई भी आपका फिजिकल स्टैंडर्ड जो है रिक्वायर्ड नहीं है। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर आपकी जो मिनिमम हाइट है और जो मिनिमम चेस्ट है और जो मिनिमम वेट आपका कोई भी क्राइटेरिया MA की पोस्ट के लिए नहीं रखा गया है। सेम आपकी जो MTS की पोस्ट है उसके लिए रहने वाला है, यानी कि यहाँ पर भी MTS की पोस्ट के लिए आपको कोई भी मिनिमम चेस्ट, मिनिमम हाइट और मिनिमम वेट यहाँ पर आपका रिक्वायर्ड नहीं होने वाला है। तो इन दोनों पोस्ट के बारे में आपको जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है इनके बारे में आपको टेंशन नहीं लेनी है। उसके बाद बात करते हैं जो आपकी पोस्ट है JOA की, इसमें भी आपका जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा वो भी कंडक्ट नहीं किया जाएगा। लेकिन आपका जो एक टेस्ट है वो होगा आपका स्किल टेस्ट, जिसको हम टाइपिंग टेस्ट भी बोल सकते हैं, और वो आपका इंग्लिश या फिर हिंदी जिस लैंग्वेज में आप देना चाहें वो आप दे सकते हैं। यहाँ पर एक बात आपको और नोट करनी है कि JOA के पोस्ट में जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा वो केवल और केवल आपका क्वालिफाइंग नेचर का होने वाला है, यानी कि इसके लिए कोई भी आपको ऐसे नंबर नहीं दिए जाएंगे जो कि आपके मेरिट में काउंट होने वाले हैं। ठीक है जी। उसके बाद बात करते हैं आपके जो FIREMAN की पोस्ट है उसमें आपका जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होने वाला है वो क्या कुछ होगा देखिए। तो FIREMAN के पोस्ट में जो सबसे पहली प्रोसेस होगी आपकी वो आपकी रनिंग की। आपकी रनिंग कितनी होगी, 1.6 किलोमीटर रनिंग होने वाली है। इसकी जो टाइम आपको दिया जाएगा वो आपका 6 मिनट और 30 सेकंड, 6 मिनट 30 सेकंड टाइम आपको दिया जाएगा आपकी रनिंग को क्वालिफाई करने के लिए। उसके बाद जो सेकंड प्रोसेस होगी आपकी वो है आपकी 2.7 मीटर की एक यहाँ पर हम बोल सकते हैं डिच आपकी खाई होगी और उसके ऊपर से आपको छलांग लगानी होगी, आपको कूदना होगा अपने दोनों पैरों के ऊपर, बहुत फिट दोनों पैरों का यूज करके कूदना होगा। ये आपके सेकंड प्रोसेस है। उसके बाद है एक आपका कोई भी व्यक्ति हो सकता है या फिर कोई भी आपका भार हो सकता है, उसका वजन कितना होगा 63.5 किलोग्राम का, और वो आपको दौड़ना होगा कितने किलोमीटर तक है, 183 मीटर तक आपको दौड़ना होगा और टाइम आपको दिया जाएगा इसके लिए 96 सेकंड। ये आपकी तीसरी प्रोसेस है। उसके बाद है ये देखिएगा नंबर 4 पे, यहाँ पर आपको 3 मीटर का एक वर्टिकल रोप यानी कि एक लंबा रस्सा दिया जाएगा और उसके ऊपर आपको चढ़ना होगा। अपने हैंड का, अपने हाथ का और अपने फिट है जो पाँव है, इन दोनों का यूज करके आपको जो रस्सा है उसके ऊपर चढ़ना होगा। ये चार प्रोसेस आपके FIREMAN की पोस्ट में फिजिकल के रिगार्डिंग होने वाली है, तो यह बात आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद जो आपकी फिजिकल होगी वो आपकी होगी TRADESMAN की पोस्ट के लिए। इसमें देखिएगा जो सबसे पहले प्रोसेस होगी आपकी वो आपकी रेस की, जो कि आपकी 1.6 किलोमीटर की रहने वाली है। टाइम यहाँ पर जो FIREMAN को दिया जाएगा वही सेम टाइम आपको दिया जाएगा 6 मिनट 30 सेकेंड। उसके बाद जो सेकंड प्रोसेस आपकी वो है कि आपको एक 50 किलोग्राम का कोई भार या फिर कोई व्यक्ति आपको लेकर दौड़ना होगा 200 मीटर तक, और कितना टाइम इसके लिए दिया जाएगा आपको 100 सेकंड यहाँ पर आपको टाइम दिया जाएगा। तो ये जो फिजिकल है ये होने वाली आपकी TRADESMAN की पोस्ट में।
तो यहाँ पे देखिएगा, हमने आपको बता दिया है कि कौन सी पोस्ट में आपकी फिजिकल होने वाली है, किस पोस्ट में आपकी फिजिकल नहीं होने वाली है। जिन पोस्ट में आपकी फिजिकल होगी वो किस प्रकार से होगी वो सब यहाँ पर हमने डिस्कस कर लिया है। अब यहाँ पे देखिएगा, जो भी कैंडिडेट आपका फिजिकल क्वालिफाई करते हैं उनको रिटन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। अब रिटन एग्जाम की क्या कुछ आपके सिलेबस है, क्या कुछ प्रोसेस है, वो आपको बताते हैं। अब यहाँ पर रिटन एग्जाम के बारे में बताने से पहले आपके जो और डाउट हैं कि आपका जो फिजिकल है वो कब होगा, कहाँ पर होगा, आपका जो रिटन एग्जाम है वो कब होगा, कहाँ पर होगा, इसका पता आपको कैसे चलेगा। देखिएगा, जो कॉल लेटर है आपको जारी किया जाएगा, कहाँ पर जारी किया जाएगा, जो आपका एड्रेस है, जो फॉर्म आपने अप्लाई किया है ऑफलाइन फॉर्म, उसमें जो आपने एड्रेस दिया है वहाँ पर आपको अपना जो लिफाफा है, जो अपना एडमिट कार्ड है वो आपको भेजा जाएगा। किसके द्वारा, इकतालीस फील्ड एमिनेशन डिपोट के द्वारा। और आपका जो रिटन एग्जाम किस डेट को होने वाला है, कहाँ पर होने वाला है, फिजिकल आपका किस डेट को होने वाला है, कहाँ पर होने वाला है, ये सब चीज़ें आपको कहाँ पर बताई जाएंगे। आपका जो एडमिट कार्ड है, कॉल लेटर है, उसमें आपको बता दी जाएंगे। तो इस बारे में आपको दिक्कत नहीं लेनी है कि आपका जो एग्जाम है कब होगा, कहाँ पर होगा, इसका पता कैसे चलेगा, वो आपको आसानी से पता चल जाएगा आपके एडमिट कार्ड के थ्रू। अब बात करते हैं कि आपकी जो प्रोसेस होगी आपकी फिजिकल के बाद रिटन एग्जाम की, उसमें क्या कुछ होगा। देखिएगा, यहाँ पर चार सेक्शन से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। किस किस सेक्शन से? सबसे पहला है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से, जिसके 25 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और इसके नंबर भी आपके 25 रहने वाले हैं। उसके बाद है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, इसके भी 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और यहाँ पर 25 नंबर आपको इनके लिए दिए जाएंगे। उसके बाद है जनरल इंग्लिश का, ये जो सेक्शन है आपका जनरल इंग्लिश का और आपका जनरल अवेयरनेस का, इसका वेटेज ज़्यादा रहने वाला है। यहाँ पर इन दोनों से आपसे पचास पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे और यहाँ पर नंबर आपके पचास पचास रहने वाले हैं। यानी कि टोटल जो आपका नंबर होगा क्वेश्चन का वो कितने का होगा, पचास का हर एक सेक्शन का, इंग्लिश का और आपका जीके का, और पच्चीस पच्चीस का आपका रीजनिंग का और मैथ का। यानी कि टोटल जो आपका पेपर होने वाला है वो कितने नंबर का होगा, डेढ़ सौ नंबर का आपका पेपर यहाँ पर रहने वाला है। बात करें इस एग्जाम में क्या आपकी नेगेटिव मार्किंग होने वाली है, तो हाँ जी बिल्कुल, आपकी जो नेगेटिव मार्किंग है इस एग्जाम में आपको देखने को मिलेगी। आपका डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा, हर एक सही क्वेश्चन के लिए आपको एक नंबर दिया जाएगा और एक गलत प्रश्न के लिए आपका 0.25 नंबर यहाँ पर काटा जाएगा सही आपके प्रश्न में से, यानी कि 0.25 की वन बाई फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग इस एग्जाम में रहने वाली है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। टाइम इस एग्जाम के लिए कितना दिया जाएगा आपको, दो घंटे तीस मिनट, यानी कि ढाई घंटे जो आपको टाइम दिया जाएगा आपके रिटन एग्जाम के लिए। बात करें यहाँ पर देखिएगा जो आपका क्वेश्चन का लेवल रहने वाला है वो किस पोस्ट के लिए कितना रहने वाला है। देखिए जो आपकी MA की पोस्ट है, मटेरियल असिस्टेंट की पोस्ट है, उसमें जो भी आपके क्वेश्चन का लेवल रहेगा वो आपका ग्रेजुएशन लेवल का रहेगा, क्योंकि जो क्वालिफिकेशन आपकी रखी गई है MA की पोस्ट की वो भी आपकी ग्रेजुएशन रखी गई है, तो क्वेश्चन का लेवल भी आपका जो आपकी क्वालिफिकेशन है उसी के हिसाब से रखा जाएगा। उसके बाद आपकी JOA की जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की जो पोस्ट है उसके लिए जो आपका रिटन एग्जाम होगा और वहाँ पर जो क्वेश्चन का लेवल आपका रहेगा वो आपका प्लस टू का लेवल रहने वाला है। इसके बाद आपकी जो अलग से तीन पोस्ट हैं, MTS की, FIREMAN की और TRADESMAN की, इन तीनों पोस्ट के लिए जो आपके क्वेश्चन का लेवल रहेगा वो आपका टेंथ स्टैंडर्ड का, दसवीं का जो स्टैंडर्ड है, दसवीं का जो लेवल है क्वेश्चन का, वो आपको देखने को मिलेगा।
तो देखिएगा ये आपकी कंप्लीट जानकारी आपके PHYSICAL के बारे में, रिटन एग्जाम के बारे में। एक बात और कि आपका जो PHYSICAL होने वाला है, जो रिटन एग्जाम होने वाला है वो कहाँ पर होगा, तो देखिएगा लेह में आपका जो PHYSICAL है और आपका जो रिटन एग्जाम है वो होने वाला है। लेह लद्दाख आपने जरूर सुना होगा, तो लेह में आपकी PHYSICAL होगी, वहीं पर आपका रिटन एग्जाम होगा, क्योंकि आपको जो लेह है वहीं पर एक दो इकतालीस फील्ड आपका उसका डिपो रहने वाला है और वहीं पर आपकी जो पूरी प्रोसेस है भर्ती की वो होने वाली है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो देखिएगा PHYSICAL के बारे में, आपके रिटन एग्जाम के बारे में कोई डाउट आपका नहीं रहना चाहिए। अगर इन सब के अलावा कोई और डाउट है आपका जो बच जाता है इस भर्ती के बारे में, तो कमेंट सेक्शन में आप लोग लिख सकते हैं, आपके हर एक डाउट का जवाब दिया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म कैसे अप्लाई करना है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप वीडियो चेक कर सकते हैं और अपना जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो आगे के नई अपडेट के लिए जुड़े रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, keep supporting. जय हिंद।